हेलो दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका अपने चैनल Super Plumbing के ऊपर। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, यार हमारा वॉश बेसिन सिंगल पीस का यहाँ पे जो है पानी का फ्लो आप देख सकते हैं कितना कम आ रहा है। जो जाली होती है, हमने फ़िल्टर की जाली निकालने के बाद भी जो है यहाँ पे पानी का प्रेशर बिल्कुल ना के बराबर आ रहा है। तो चलिए मैं आपको इसका रीज़न बताता हूँ और हम इसे रिपेयर भी करते हैं। सबसे पहले हम नीचे connection pipe को ओपन करेंगे जो एंगल कॉक के बाजू में होता है। देख सकते हैं आप यहाँ पे हमारे दावल भाई plumber है जो काम कर रहे हैं यहाँ पे, घर का ही काम है ये। तो जैसे हम यहाँ पे connection pipe खोला तो आप देख सकते हैं एंगल कॉक में तो पानी भरपूर है। अब हमने बंद किया और यहाँ पे आप देख सकते हैं कितना जो कचरा है और जो डस्ट होता है यहाँ पे आके हार्ड वाटर होके जाम हो चुका है। तो चलिए आपको मैं दिखाता हूँ, ये पहले पुश करते हैं हम यहाँ पे। जैसे हमने पुश किया तो यहाँ पे आप पानी का फ्लो देख सकते हैं। तो इतना जो हार्ड वाटर और पानी में जो गंदगी होती है वो यहाँ पे connection pipe में आके चोकअप हो चुका था। यहाँ देख सकते हैं अब हमने कैसे इसको चोकअप को ओपन किया। तो चलिए अभी इतना ही प्रोसेस है। यहाँ पे आप क्या करेंगे, ये वाइसर निकाल कर हम क्या करेंगे, वापस से एक नया वाइसर डालेंगे और यहाँ पे एंगल कॉक को फिट करेंगे। ये बस स्टेप वन है, मैं आपको दिखाने के लिए बता रहा हूँ जस्ट, बट हम यहाँ पे connection pipe पूरा चेंज करेंगे। तो जैसे हमने यहाँ पे एक साइड दो साइड होते हैं, यहाँ पे हम क्या करेंगे भी एक साइड का जो है ये साफ़ कर दिया और यहाँ पे अब फिट करके हम चेक करेंगे। तो यहाँ पे आप प्रेशर देख सकते हैं यहाँ पे पानी में। तो यहाँ पे जैसे हमने यहाँ पे पूरे तरीके से connection pipe फिट कर दिया तो यहाँ पे आप खुद ही यहाँ पे सिर्फ अभी सिंगल साइड ही हमने यहाँ पे रिपेयर किया है। तो अब यहाँ पे प्रेशर देख सकते हैं, छोटा वीडियो में मैं आपको दिखा रहा हूँ कि यहाँ पे प्रेशर कितना बारीक है और अब यहाँ पे प्रेशर बढ़ चुका है। बस प्रेशर बढ़ा है लेकिन पूरी तरीके से प्रेशर नहीं आया है, तो वो भी हम यहाँ पे करेंगे। तो ये इस तरीके से जो है हम connection pipe जो है साफ़ करके लगाने के बाद प्रेशर बढ़ जाता है। तो अभी करेंगे क्या है यहाँ पे, अब सेकंड जो है अभी यहाँ पे फिर से मैंने जो जाली साफ़ करने के बाद का प्रेशर देख सकते हैं आप अभी, लेकिन जो सेटिस्फेक्शन है वो अभी हुआ नहीं है। तो अभी हम क्या करेंगे, यहाँ पे connection pipe को फिर से ओपन करेंगे। ये दूसरे साइड है जो नल के नीचे, वो एंगल कॉक के पास था। तो यहाँ पे अब हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पे इसको पानी से अच्छे तरीके से अब हमने यहाँ पे ओपन किया। देख सकते हैं दूसरा साइड भी, ये भी पूरी तरीके से चौकअप हो चुका है। और जो अभी हमने साफ़ किया था ये देख सकते हैं आप। तो अब हमने क्या किया, यहाँ पे connection pipe चेक किया, चेंज कर दिए हैं। अब यहाँ पे हमने एंगल कॉक को चालू किया और ये प्रेशर देख सकते हैं आप। तो यहाँ पे फोम यानी जो जाली होती है वो पूरी तरीके से फोम वाटर यहाँ पे आना चालू हो गया है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।